हालो दोस्तों इब फिर से मेरे चैनल में आप लोग का स्वागत है मैं एक नए वीडियो लेकर नए अपडेट लेकर आ गया हूँ आज मैं आपको सुनवाल का अपडेट दूँगा जिसमें रेल का काम जो है कि टर्न आउट रेल लेंग का काम सुरू कर दिया गया जैसे कि आ साथ लाइन बिचाने का काम किया जा रहा है जिसमें वान और टू लाइन का टर्न आउट होगा नमबर आफ जो लाइन नमबर थ्री है उसमें टर्न आउट लगा जा रहा है देखे दोस्तों यह हमारा टर्न आउट जो है कि जो हमारा सुनवाल प्लेटफॉर्म है सुनवाल कि दोस्तों इसको भिच या रहा है और यही पर टर्न आउट है जो लाइन नमर वान और लाइननमर फुर्टी में जोड़ दिया ये देखे दोस्तों यही काम बहुत तेजी से किया जा रहा है यह हमारा बीच में रेल लगी हुई है यह CMS बोलता है इससे हमारा जो jog rule रेल है रेल डैवर्ट होती है one track से दूसरे track पर है जैसा कि आप आप लोग train में सफर करते लिचुनत Single holiness यह CMS जो है लगा रहता है जो यह एक ट्रेक से दूसरे ट्रेक की तरफ डेबट करता है देखे दूस्तों यहाँ पर बहुत तेजी से काम किया जा रहा है यहाँ पर हमारा में पाउड लगे हुए है लगभग आज जो है कि 30 में पाउड लगे है और यह काम जल से जल कम्प्लीट कर लिया जाएगा यह पहला टर्न आउट का काम अभी शुरू किया गया और यहाँ पर लगभग 4 टर्न आउट है जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर दो में लाइन होगी एक लाइन नमर 3 और एक लाइन नमर 4 तो 1 और 2 लाइन नमर 3 में जाके जुड़ जाएगी और लाइन नमर 5 औ नॉर्मल स्लिपर से इसकी वाड़निंग जादे हैं जितना आगए जाएगा उसमें उतना लेंथ बढ़ती जाएगी उसकी स्लिपर की और जहां हमको जूड़ना होगा वहां पे रेल का जो लेंथ है वो कम होती जाएगी देखे दोस्तों यह जो रेल रखा हुए उससे स्वीच्ग बोलते हैं यह स्वीच्ग रेल से जो ट्रेंड का जो वील है एक लाहन से दूसरे लाहन सिफ्ट हो जाती है चलिए दोस्तों हम आपको क्लियरली दिखाते हैं देखें दोस्तों ये ग्रीन कलर का रेल है इसे स्वीच रेल बोलते है आपको जानकारी के लिए बता दे कि रेल का पेंटिंग पर डिपेंट करता है कि नमबर आफ रेल कौन सा है किस टाइप का रेल है औ यहां पर लगा जा रही है और एक मेटल वाली भी लगाई जा रही आप लाइन देखेником तो उस पर नमबर लिखा होगा कोई 37-37 का कोई 47-48 का ऐसा ही लाइनर होता है देखे दोस्तों यहाँ पे पूरा स्वनोल साइट दीख रहा है यह स्वनोल साइट का जो प्लेटफॉर्म है प्लेटफॉर्म रियर से 50 मेटर आगे जाके हमारा 8-350 पुलिया है जो 12 A नमबर वहाँ पे टर्न आउट है वन और लाइन नमबर दो का जो लाइन नमबर 3 में जाके मिल जाएगी देखे दोस्तों यह प्लेट है जो हमारा यह स्वीच रेल है स्वीच रेल के नीचे लगाई जाएगी और इसको ERC उसमें लॉक कर दिया जागा जैसे हमारा जो की रेल फिक्स हो जाए और जो ट्रेन चलेगी उससे कोई दिक्कत नहों और रेल और स्लिपर खिचके नहीं चलिए दोस्तों एक बार फिट से आपको टर्न आउट की तरफ लेके चलते हैं दोस्तों ये बगल में लाइन नमबर थ्री है जिसमें हमारा ये ट्रेक को जोड़ा जा रहा है इसी पर हमारा पसंजर ट्रेन चलती है जो तीन टाइम है, सुबर, दोपर और साम तीन टाइम आती जाती है और यही एक रणिंग ट्रेक है बाकी तो अभी कंश्रक्शन किया जा रहा है और सुनवल यार्ड का लगभग 80% ट्रेक लिंकिंग का काम कॉंप्लिट कर लिया गया 20% ही बैलेंस है, वो भी विदिन वन मथ कॉंप्लिट कर लिया जाएगा जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सुनवल साइड ही सबसे आगे पर चल रहा है अभी सिटी साइड है और काज़पुर घाड साइड का लिंकिंग का हम चालू कर दिया गया बट वहाँ पे लगभग 65% ही कॉंप्लिट करा गया है और यहाँ पे 80% कॉंप्लिट कर लिया गया चलिए दोस्तो हम आपको एक बार फिर टरन आउट की तरब लेके चलते हैं जैके दोस्तो इधर स्लीपर स्क्वेरिंग कर लिया गयी है यहाँ पे स्लीपर का जो इस्पेसिंग है 600 रखेगे यह और बलास्ट जो है में में 350 का कॉंचन दिया गया है ज़ो मारा लूप लाइन है लूप लाइन में अड़ाइस वा का कॉंचन दिया गया है जैसे कि आप लोग देख पार रहे हैं जोस्तों यहाँ पे जो स्लीपर रखा हुआ है वो मैनुवली सिप्ट किया जा रहे हैं और यहाँ पे सुपरवाइजर और इंजिनियर साब लोग हैं जो कि यहाँ पे क्रोस्चेक कर रहे हैं कि कहीं लाइन ट्रेक इधर उदर सिप्ट ना हो जाए उसका इंस्पेक्शन कर रहे हैं कि देखे दोस्तों यह मैनुवली स्लीपर को सिप्ट किया जा रहा है देखे दोस्तों यह रेल जो रेल को भी अपना लाइन में मिलाने के लिए मैनुवली ही सब बलके दोरा सिप्ट किया जा रहा है